सुबह की चाय हो या फिर शाम की चाय हो, अगर एक बार इस नमकीन को बना के रख लिया ना तो यकीन मानिएगा महीनों तक आप इसी नमकीन को रख के खाएँगे और इतनी ज़्यादा टेस्टी बनेगी और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बन के तैयार होगी। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा पूरी रेसिपी देखने के लिए और अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आपके, आप सभी के पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए।
स्वागत है आप सभी का Swati ki DESI RASOI में। तो फिर देर किस बात की है, बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो आज की रेसिपी बनाने के लिए मैंने ये तीन कप पोहा लिया है, जो नॉर्मली पोहा हम बनाते हैं ये वही पोहा है। एक कप मैंने मखाने लिए हैं, एक कप मैंने मूंगफली के दाने लिए हैं, आधा कप बादाम और आधा कप मैंने इसके अंदर काजू लिए हैं और आधा कप ही मैंने इसके अंदर किशमिश डाल दी है। आप अपने अकॉर्डिंग इस सारे सामान को ले सकते हैं। तो चलिए कढ़ाई के अंदर मैंने एक चम्मच तेल डाल दिया था, घी डाल लिया है। आप तेल या घी कुछ भी ले सकते हैं। पोहा को डाल दिया है। अब लो टू मीडियम फ्लेम पे इसके करारा होने तक अच्छी तरीके से हम भून लेंगे। आप चाहें तो इसको फ्राई भी कर सकते हैं, पर फ्राई करने में ये बहुत अनहेल्दी हो जाएगा। इस टाइप पे बनाएँगे तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी रहेगा और बहुत कम ऑयल का इसमें यूज़ होगा। तो चलिएगा, ये अच्छी तरीके से करारा हो गया है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं, ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। ठंडा होने के बाद ये और भी ज़्यादा करारा हो जाएगा। तो चलिएगा, उसी मैंने कढ़ाई के अंदर एक करछी मैंने घी ले लिया है, जिसके अंदर मैंने एक कटोरी मूंगफली के दाने डाल दिए हैं। अब मैं इसको डाल के अच्छी तरीके से भुनाई कर लूँगी जब तक ये चटकने नहीं लगते हैं और अच्छी तरीके से नहीं भुन जाते हैं। तो मूंगफली के दाने अच्छी तरीके से भुन गए हैं। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। तो आपको सारी चीज़ों को लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसको भूनना है। अगर आप बहुत तेज़ आंच पे इसको भूनेंगे तो ये जलने का डर रहता है। तो अच्छी तरीके से मैंने सारे मूंगफली के दानों को भून लिया है। उसी तेल के अंदर मैंने आधा कप बादाम डाल के अच्छी तरीके से भून लेंगे। इसे भी हम लो मीडियम आंच पे भूनना है। तो चलिएगा, अच्छी तरीके से बादाम भून गए हैं, इनको भी सबको हम बाहर निकाल लेते हैं। तो चलिएगा, उसी घी के अंदर अब हम काजू भी डाल के भून लेंगे अच्छी तरीके से। तो इन सारी चीज़ों को हमें लो टू मीडियम आंच पर ही भूनना है। अगर आंच थोड़ी तेज़ हो जाती है तो आपको गैस को बंद कर देना है, फिर नॉर्मल हो जाए तो फिर से ऑन कर लेना है। तो अच्छी तरीके से काजू भी भुन गए हैं, काजू को भी हमने ज़्यादा नहीं भूनना है। अब किशमिश को भी हम अच्छी तरीके से भून लेंगे। किशमिश को मैंने धो लिया था क्योंकि किशमिश को धोना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि ये खुले में सुखाई जाती हैं और खुले में सुखाने पर इसके ऊपर धूल मिट्टी सब चिपक जाती है, इसलिए आपको इसको अच्छी तरीके से धो लेना है यूज़ करने से पहले। तो चलिएगा, अच्छी तरीके से इसको भी मैंने भून लिया है। तो अब इसको भी हम बाहर निकाल लेंगे। अब बचे हैं हमारे पास मखाने, तो मखानों को भी हम घी के अंदर डाल के अच्छी तरीके से इसको भी भून लेंगे। तो चलिएगा, इसको भी अच्छी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। अब इसको भी बाहर निकाल लेते हैं। ज़्यादा हमें नहीं भूनना है, बस करारा होने तक सारी चीज़ों को हमको भून लेना है। तो उसी तेल के अंदर अब मैं कड़ी पत्ता डाल देती हूँ। तो चलिएगा, अब इसको भी हम अच्छी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। तो अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है। वन फोर टी स्पून मैंने इसके अंदर हींग डाल दी है। हींग बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है हमारे पाचन के लिए। आधा चम्मच हल्दी डाल दी है। एक चम्मच हमने इसके अंदर नमक डाल दिया है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार इसके अंदर डाल सकते हैं। एक चम्मच हमने इसके अंदर आमचूर पाउडर और एक चम्मच ही हमने इसके अंदर चाट मसाला पाउडर और आधा चम्मच हमने इसके अंदर मिर्ची पाउडर डाल दिया है। आप मिर्ची पाउडर चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं।
पर अच्छा सा टेस्ट आता है, इसलिए मैंने इसके अंदर डाला है। तो अच्छी तरीके से सारी चीज़ भुन गई थी। अब मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स को इसके अंदर डाल दिया है। अब इसको भी डाल के हम अच्छी तरीके से पहले इसकी भुनाई कर लेंगे। तो चलिएगा अब इसको भुनाई कर लेते हैं। अगर आपको गैस की आंच तेज़ लगे तो आप उसको ऑफ़ करके दोबारा से ऑन कर सकते हैं। तो चलिएगा मैंने सारे पोहों को इसके अंदर डाल दिया है। पोहा डाल के भी अच्छी तरीके से हम भुनाई कर लेंगे। यकीन मानिएगा इतनी ज़्यादा टेस्टी है बन के तैयार होगी ना कि आप इसे आराम से महीनों तक रख के खा सकते हैं, क्योंकि इतनी ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी कि आप शायद सोच भी नहीं सकते हैं, क्योंकि मैंने भी पहली बार बनाई है अपनी लाइफ में। तो चलिएगा अब मैं इसके अंदर आधा कटोरी के करीब मैंने शुगर पाउडर लिया है, मैंने ये डाल दिया है खट्टी मीठी नमकीन के टेस्ट के लिए। तो अगर आप चाहें तो इसको नमकीन भी रख सकते हैं, अगर आप चाहें तो इसके अंदर मीठा स्किप भी कर सकते हैं, पर मेरे को खट्टी मीठी नमकीन बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, इसलिए मैंने इस तरीके से बनाई है। पर आप चाहें तो इसके अंदर ये जो मैंने पाउडर शुगर डाला है उसको स्किप कर सकते हैं। मैंने कैसे बनाया पाउडर शुगर, मैंने बस चीनी को मिक्सर में डाल के पीस लिया था, तो उसके बाद उसका पाउडर शुगर बन गया, मैंने इसके अंदर डाल दिया। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारी नमकीन जो है बन के तैयार हो चुकी है। तो चलिए अब सर्व कर लेते हैं। तो देखिएगा आवाज़ आप आवाज़ से ही आप पहचान रहे होंगे कितनी ज़्यादा हमारी कुरकुरी नमकीन जो है बन के तैयार हुई है। बहुत ही ज़्यादा करारी बन के तैयार होती है और इतनी ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होती है, शायद आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो आप देख ही सकते हैं एकदम खिली खिली बहुत ज़्यादा पोहे की नमकीन बन के तैयार है। तो आप शायद सोच भी नहीं सकते कि हम पोहे की नमकीन भी बना सकते हैं, पर हाँ हम पोहे की नमकीन भी बना सकते हैं। तो चलिएगा मैं आपको भी तोड़ के दिखाऊंगी कि कितनी ज़्यादा करारी हमारी नमकीन बन के तैयार हुई है। तो देख लिया ना आपने कितनी ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुई है।
दीदी क्या बनाया है आपने आज? आज मैंने बनाई है पोहा की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी खट्टी मीठी नमकीन। लो चेक करके बताओ कि कैसे बनी है। लो खा के देखो आप कैसी बनी है, खा के बताओ, टेस्ट करके बताओ कैसी बनी है, कैसी बनी है?
It's so yummy, बहुत ही डिलीशियस है ये, टेस्टी भी और हेल्दी भी है ये हमारे हेल्थ के लिए। बहुत टेस्टी बनी है दीदी, thank you so much.
Welcome.
तो देखा आप सभी ने, मेरी बहन को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। तो अगर आपको भी पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना। कमेंट सेक्शन में मुझे बताना बिल्कुल मत भूलना कि आप सभी को ये रेसिपी कैसी लगी है। और ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपी को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिएगा फिर मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए bye bye and take care.